हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ अग्निवीर भर्ती का जो फिजिकल होने वाला है आपका, उसके लिए admit card जो है आना शुरू हो चुके हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है सभी अग्निवीर भर्ती देखने वालों के लिए। तो जिन्होंने अपना ऑनलाइन एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया है और जिनकी अग्निवीर भर्ती का physical test जो है वो कंडक्ट होने वाला है अब आने वाले कुछ दिनों में, और जिसके लिए पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने डिस्कस किया था पूरा चार्ट ऑल ओवर इंडिया का कि कब से आपका जो physical रैली भर्ती है वो कंडक्ट होने वाली है। तो सभी जो physical रैली भर्ती जिनकी कंडक्ट होने वाली है, जितने भी कैंडिडेट अपना ऑनलाइन एग्जामिनेशन पास कर चुके हैं वो वेट कर रहे थे अपने admit card का। तो सबसे पहले यहाँ पे admit card आना शुरू हो चुके हैं। ये admit card सबसे पहले किस ARO के लिए जारी किए गए हैं? ये किए गए हैं ARO Muzaffarpur के लिए। तो सबसे पहले ARO Muzaffarpur के लिए यहाँ पे जो admit card है वो शुरू हो चुके हैं डाउनलोड होना 26 जून 2024 से। तो 26 जून 2024 से इस ARO के admit card डाउनलोड होना शुरू हो चुके हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इसका यहाँ पे अपडेट जारी किया गया है Indian Army के द्वारा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे कि 10 जुलाई से लेके 19 जुलाई 2024 तक यहाँ पे अग्निवीर recruitment rally जो है ये कंडक्ट होगी। ये भर्ती जो है यहाँ पे रैली भर्ती कंडक्ट होगी और इसके लिए admit card जो है अब कैंडिडेट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो जिनका ऑनलाइन सीई एग्ज़ाम क्लियर है वो अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। अब admit card डाउनलोड करना कैसे है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है अग्निपथ यहाँ पे, इसके बाद लॉगिन और अप्लाई ऑनलाइन पे जाना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ यूज़र नेम अपना डालना है, अपना पासवर्ड डालना है, कैप्चा कोड, और उसके बाद यहाँ पे लॉग इन टू कंफर्म कर देना है। उसके बाद आपका एक ऑप्शन आएगा रैली admit card का, जो कि लेफ्ट हैंड साइड में होगा। तो रैली admit card पे जाके आप अपने admit card डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी के रिगार्डिंग Indian Army ने एक ईमेल भी आपको भेज दिया होगा अब तक कि आप अपना admit card जो है डाउनलोड इस इस लिंक पे जाके कर सकते हैं। तो ईमेल भी आपको आ चुका होगा और आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर भी मैसेज आपको भेज दिया गया होगा। तो admit card आना शुरू हो चुके हैं, जिसका सभी कैंडिडेट को वेट था। उनके admit card जारी होंगे। तो जितने भी, जैसे कि रैली का शेड्यूल जो है वो अलग-अलग होगा अलग-अलग ARO के लिए। किसी की अभी जुलाई में होगी, किसी की अगस्त में होगी, किसी की सितंबर, दिसंबर, किसी की 2025 में जाके होगी। तो सबके admit card कब जारी होंगे? उससे 13 या 14 दिन पहले, जब जैसे कि आपकी अगर recruitment rally कंडक्ट होने वाली है 20 सितंबर को, तो उनके admit card जारी हो जाएंगे 3 या फिर 4 सितंबर को। तो ऐसा मान के चलिए कि जब आपकी रैली भर्ती कंडक्ट होने वाली होगी उससे 12, 13 या 14 दिन पहले आपके admit card डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। तो इस अपडेट को ध्यान में रखिएगा और डाउनलोड करने के लिए मैंने आपको बता दिया है कहाँ से डाउनलोड करने हैं। और आपके admit card शुरू होने हो चुके हैं डाउनलोड होना जून 2024 से।
तो ये थी आज की इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन। अगर आपको कोई और डाउट्स हों और कुछ पूछना चाहते हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और इसी तरह का कंटेंट आगे भी आप देखना चाहते हैं, इसी तरह की जानकारी आप आगे भी पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हमारे Telegram ग्रुप को भी ज़रूर फॉलो कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि इस तरह की अपडेट्स जो है वहाँ पर एकदम से जैसे ही वो अपडेट आती है उसको वहाँ पे डाल देता हूँ, क्योंकि वीडियो बनाने में टाइम लगता है, वो लेट हो जाती है चीज़ें, लेकिन इस तरह की जो इंस्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वहाँ वहाँ पे आपको मिल जाएगी। और इस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो की अपडेट आपसे मिस ना हो पाए। So thank you guys for watching this video. मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।